चैनल पर। आज का हमारा टॉपिक है गुप्तोत्तर काल, या इसे पूर्व मध्यकाल भी कहते हैं, क्योंकि इसके बाद फिर तुर्कों का आगमन हो जाता है और मुसलमानों का आगमन होता है, मुस्लिम शासकों का हमले होते हैं। महमूद, देखेंगे कि इस काल के बाद महमूद गजनबी, मोहम्मद गौरी, इनका आक्रमण होता है और सल्तनत काल शुरू हो जाता है। इन गुप्तोत्तर काल में जिन शासकों ने प्रमुखतया शासन किया उसमें परमार वंश हो गया। अगर देखा जाए तो इसमें प्रमुख वंशों में परमार वंश था, चौहान वंश हो गया शाकंभरी का, इसके अलावा गुर्जर प्रतिहारों ने भी शासन किया, गहड़वाल वंश जिसमें पृथ्वी सॉरी जयचंद का नाम आता है, इसी में चंदेल शासकों ने शासन किया। गुप्तोत्तर काल में कलचुरी के शासक पाल वंश ने शासन किया, चालुक्यों ने भी अपना राज्य स्थापित किया और दक्षिण भारत में, सुदूर दक्षिण में चोल साम्राज्य स्थापित हुआ। तो इनके बारे में हम जानेंगे। आइए देखते हैं इसमें कौन-कौन से वंशों ने प्रमुखतया शासन किया। तो गुप्तोत्तरकालीन प्रमुख राजवंशों की बात करें तो इसमें बादामी या वातापी के चालुक्य, गुजरात का चालुक्य या जिसे सोलंकी वंश कहते हैं, कल्याणी के चालुक्य, जेजाक भुक्ति का चंदेल वंश, कन्नौज का गहड़वाल वंश, शाकंभरी का चौहान वंश जिसमें पृथ्वीराज तृतीय प्रमुख है जो मोहम्मद गौरी से युद्ध करता है, जिसमें तराइन का युद्ध होता है, मालवा के परमार जिसमें राजा भोज प्रमुख हैं, वाकाटक वंश का के शासकों के बारे में जानेंगे। फिर है चोल वंश, कश्मीर के राजवंशों के बारे में जानेंगे, कश्मीर में किन शासकों ने शासन किया। और उसके बाद हम जो गुप्तोत्तरकालीन छोटे-छोटे शासक थे, छोटे-छोटे राजवंश थे, उनके बारे में भी जानेंगे। और अंत में जानेंगे गुप्तोत्तरकालीन प्रशासन और उनकी कला और संस्कृति के बारे में। आइए टॉपिक को शुरू करते हैं। सबसे पहले बादामी या वातापी के चालुक्य के बारे में जानते हैं। जी चालुक्य वंश का क्षेत्र है, Chalukya Dynasty. तो जो छठवीं शताब्दी से लेकर के, ये छठवीं शताब्दी से यानी छठी शताब्दी शताब्दी से इनका आठवीं शताब्दी तक शासन रहा। आठवीं शताब्दी के मध्य तक के मध्य तक इन्होंने शासन किया। ये बादामी या वातापी के चालुक्य थे।
इन चालुक्य वंश की इसी शाखा शाखा का दक्षिण, दक्षिणापथ पर आधिपत्य रहा, इसलिए इनको और इसका उत्कर्ष, क्योंकि इसका जो उत्कर्ष हुआ, उत्कर्ष स्थान, इसका उत्कर्ष जो हुआ वो बादामी क्षेत्र से होता है। उत्कर्ष इसका बादामी से होता है, इसलिए इनको बादामी के चालुक्य या वातापी का चालुक्य कहा जाता है। अगर इनमें प्रमुख शासकों की बात करें तो पुलकेशिन प्रथम का नाम आता है, कीर्तिवर्मन प्रथम का नाम आता है, जो कि शासक होता है, प्रतापी शासक, और इसे ही प्रथम निर्माता माना जाता है इस वंश का। पुलकेशिन द्वितीय ये सबसे प्रतापी शासक होता है बादामी या इस वातापी वंश का। विक्रमादित्य द्वितीय और फिर कीर्तिवर्मन द्वितीय। कीर्तिवर्मन द्वितीय की बात करें तो ये अंतिम शासक होता है और इसी के बाद साम्राज्य का डिक्लाइन हो जाता है। इस साम्राज्य के, इस वंश की स्थापना की बात करें तो जयसिंह ने की थी इस वातापी के चालुक्य वंश की स्थापना, जयसिंह नामक शासक ने की थी और ये भी किसी के सामंत रहे होंगे। इनकी राजधानी वातापी थी, बीजापुर के निकट। इनमें अगर प्रमुख शासकों में जो इम्पोर्टेंट टॉपिक है उनमें बात की जाए तो पुलकेशिन द्वितीय का एक अभिलेख है, इनका एक अभिलेख मिलता है, ऐहोल अभिलेख। ऐहोल अभिलेख है पुलकेशिन द्वितीय का। इससे प्रमाणिक जानकारी प्राप्त होती है इस वंश के बारे में। चालुक्य वंश की जो ये शाखा है बादामी या वातापी के चालुक्य, इसकी जो भी जानकारी प्राप्त होती है, प्रमाणिक जानकारी, वो ऐहोल अभिलेख से प्राप्त होती है। ये अभिलेख, ऐहोल अभिलेख की बात करें तो इसकी रचना रवि कीर्ति ने की थी। रवि कीर्ति ने इस अभिलेख की रचना की थी और ये अभिलेख एक प्रशस्ति के रूप में है। ये अभिलेख एक प्रशस्ति के रूप में है। इसके अगर इस वंश के यानी कि अगर चालुक्य वंश का असली संस्थापक देखा जाए तो वो पुलकेशिन प्रथम था। पुलकेशिन प्रथम इस वंश का संस्थापक, वास्तविक संस्थापक माना जाता है। ये जय सिंह गलत लिखा हुआ है, सॉरी। पुलकेशिन प्रथम वातापी या चालुक्य वंश का संस्थापक माना जाता है। कीर्तिवर्मन प्रथम की बात करें तो कीर्तिवर्मन प्रथम इसका शासन रहा, इसने पाँच सौ छियासठ ईस्वी से लेकर के पाँच सौ सतानवे ईस्वी तक शासन किया, यानी 597 एडी तक शासन किया इसने। और ये इसे प्रथम निर्माता माना जाता है, इसे ये प्रथम निर्माता माना जाता है, प्रथम निर्माता माना जाता है इस, इस साम्राज्य मतलब इस वंश का। पुलकेशिन द्वितीय एक प्रमुख शासक है। पुलकेशिन द्वितीय की बात करें अगर तो पुलकेशिन जो द्वितीय है, पुलकेशिन द्वितीय जिसका शासनकाल रहता है 609 से 609 से 642, लगभग लगभग हर्ष के समानांतर रहता है इसका शासनकाल। और ये सबसे प्रतापी शासक होता है इस वंश का, सबसे प्रतापी शासक। इसका हर्ष के साथ नर्मदा नदी के तट पर युद्ध होता है तो पुलकेशिन द्वितीय ने नर्मदा नदी के तट पर, नर्मदा तट पर हर्ष को पराजित किया था। इसने हर्ष को पराजित किया था, जो पुष्यभूति वंश का था उसको पराज, हर्ष को इसने पराजित किया। पुलकेशिन द्वितीय के बाद जो है कालांतर में आगे चल के एक प्रमुख शासक होता है विक्रमादित्य द्वितीय। विक्रमादित्य द्वितीय के बाद में कीर्तिवर्मन द्वितीय शासक होता है। 746 में कीर्तिवर्मन द्वितीय का शासन होता है। तो इस वंश की बात करें तो कीर्तिवर्मन कीर्तिवर्मन द्वितीय अंतिम शासक होता है यहाँ का, जो कि 746 ईस्वी के लगभग इसका शासनकाल होता है। और ये अपने जो साम्राज्य था, विशाल जो चालुक्य साम्राज्य था जो आप देख रहे हैं यहाँ पे, इसको आप बचाए रखने में नाकामयाब रहा। और दंती दुर्ग जो राष्ट्रकूट नामक शासक था, ये दंती दुर्ग से दंती दुर्ग से पराजित होता है। दंती दुर्ग से पराजित होकर जो है उस साम्राज्य का पतन कर हो जाता है। तो यहाँ राष्ट्रकूट वंश की नींव पड़ जाती है। फिर राष्ट्रकूट फिर यहाँ से राष्ट्रकूट वंश शुरू हो जाता है और ये जो बादामी या वातापी के चालुक्य की बात करें तो इसका डिक्लाइन हो जाता है। तो इसमें दो तीन महत्वपूर्ण टॉपिक, पुलकेशन प्रथम ने चालुक्य वंश की स्थापना की। कीर्तिवर्मन प्रथम को वास्तविक निर्माता या प्रथम निर्माता माना जाता है इस चालुक्य वंश का। पुलकेशिन द्वितीय सबसे प्रतापी शासक था। इसका हर्ष के साथ युद्ध होता है नर्मदा नदी के तट पर। इसकी जानकारी ऐहोल अभिलेख से मिलती है। ऐहोल अभिलेख रवि कीर्ति की रचना है जो एक प्रशस्ति के रूप में है। हर्ष को पुलकेशिन द्वितीय पराजित करता है और कालांतर में फिर विक्रमादित्य द्वितीय शासन करता है। उसके बाद फिर कीर्तिवर्मन द्वितीय का शासन आता है और कीर्तिवर्मन द्वितीय अपने पूर्वजों के बनाए हुए साम्राज्य को जो है बचाने में नाकामयाब या नाकामयाब रहता है और असफल हो जाता है। और दंती दुर्ग नामक एक शासक जो इसको पराजित करके राष्ट्रकूट वंश की नींव रखता है। तो बस इतने ही महत्वपूर्ण टॉपिक है। आगे है गुजरात का अनहिलवाड़ वंश या जिसे सोलंकी वंश कहते हैं। इस शासक की, इस वंश की बात करें कि इसका जो उत्पत्ति है वो विवादास्पद मानी जाती है। इसमें बारह मिहिर की जो बृहद संहिता है, तो बारह मिहिर की जो बृहद संहिता है, बृहद संहिता ये बारह मिहिर की रचना है। इसमें इसे सूलिक जाति का माना गया है। इसके बारे में विवाद है, इसे सूलिक जाति का माना गया है इसको सूलिक जाति का माना गया है। और पृथ्वीराज रासो ने इनकी उत्पत्ति जो है माउंट आबू पर जो यज्ञ हुआ था उसके अग्निकुंड से बताई है। और पृथ्वीराज रासो जो चंद्रबरदाई की रचना है, पृथ्वीराज रासो, इसने कहा है कि इनकी उत्पत्ति जो है आबू पर्वत पर किए गए यज्ञ से, आबू पर्वत पर किए यज्ञ से इनकी रचना हुई है, मानी इनकी उत्पत्ति हुई है। तो पृथ्वीराज रासो में कहा गया है कि आबू पर्वत पर जो यज्ञ हुआ उससे इनकी उत्पत्ति हुई। और बृहत संहिता में कहा गया है कि ये सूलिक जाति के थे। ये आबू पर्वत का मंदिर है। इसके संस्थापक की बात करें तो वो मूलराज प्रथम था। मूलराज प्रथम ने गुजरात के इस सोलंकी वंश की स्थापना की। राजधानी इसकी अनहिलवाड़ थी। और इस धर्म के जो शासक थे की बात करें तो इनके जो शासक थे, इनके इस वंश की वो जैन थे, जैन धर्म को मानने वाले थे। मूलराज प्रथम जो था वो शैव धर्म का अनुयायी था। भीम इंपॉर्टेंट जो फैक्ट है कि जो सोमनाथ मंदिर पर आक्रमण हुआ वो भीम प्रथम के शासनकाल में हुआ। भीम प्रथम के सामंत थे एक विमल, इसने आबू पर्वत पर दिलवाड़ा का प्रसिद्ध जैन मंदिर बनाया। अभी हमने क्या पढ़ा कि जो आबू पर्वत पर यज्ञ हुआ था पृथ्वीराज रासो में, वहां से इस वंश की उत्पत्ति बताई गई है। इस वंश के अगर सबसे प्रतापी शासक की बात करें तो वो जयसिंह सिद्धराज था। इसका नाम जयसिंह था, उसने सिद्धराज की उपाधि धारण की थी। हेमचंद्र जो है वो सिद्धराज के दरबार में था, जो जैन विद्वान था। और माउंट आबू पर्वत पर एक मंडप बनाकर सिद्धराज ने अपने सातों पूर्वजों की गजरोही मूर्तियां स्थापित की। तो सिद्धराज ने माउंट पर्वत पर एक मंडप बनाया और उसमें अपने सातों पूर्वजों की गजरोही मूर्तियों की स्थापना की थी। आइए इस वंश के प्रमुख शासकों के बारे में एक डिटेल थोड़ी जान लेते हैं। सबसे पहले अगर बात करें भीम प्रथम की, तो भीम प्रथम का जो शासनकाल रहा है वो एक हजार बाईस से लेकर के एक हजार चौंसठ ईस्वी था, one zero six four A D.
ये इस वंश का सबसे शक्तिशाली शासक था। इसकी बात करें तो ये सबसे शक्तिशाली शासक था इस चालुक्य शाखा का, सबसे शक्तिशाली। उसकी शासनकाल में ही, जैसे कि अभी हमने बताया कि 1025 में, 1025 में इसमें महमूद गजनवी का आक्रमण होता है। महमूद गजनवी का आक्रमण होता है। गजनवी का आक्रमण इसी के शासनकाल में होता है, महमूद गजनवी का आक्रमण। इसके अलावा अगर बात करें तो क्योंकि महमूद गजनवी आक्रमण करता है और सोमनाथ मंदिर को लूटता है और उसको तहस नहस कर देता है। फिर जो है भीम प्रथम क्या करता है कि जो सोमनाथ मंदिर इसके शासनकाल में लूटा गया था वो पहले लकड़ी और ईंटों से निर्मित हुआ था। भीम प्रथम ने, भीम जो प्रथम शासक थे, इन्होंने उस सोमनाथ मंदिर को पत्थरों से निर्मित कराया। तो इन्होंने सोमनाथ मंदिर को, सोमनाथ मंदिर को पत्थरों से निर्मित करवाया। तो क्योंकि आजकल बड़े ट्रिकी क्वेश्चन पूछे जाते हैं कि सोमनाथ मंदिर को पत्थरों से किसने निर्मित करवाया, तो भीम प्रथम ने सोमनाथ मंदिर को पत्थरों से निर्मित करवाया। भीम प्रथम के सेना नायक थे, इन्हीं के सेना नायक, इनके जो सेना नायक थे, सेना नायक का नाम था विमल शाह। विमल शाह, विमल शाह ने दिलवाड़ा का जो जैन मंदिर है, दिलवाड़ा जैन मंदिर, उसका निर्माण करवाया था। तो विमल शाह ने दिलवाड़ा का जो जैन मंदिर है, दिलवाड़ा जैन मंदिर का इन्होंने निर्माण करवाया था, जो इनके सेना नायक थे। सोमनाथ मंदिर से एक और प्रमुख मान्यता यह है कि इस मंदिर का पुनर्निर्माण जो है कुमारपाल ने करवाया था, ऐसी मान्यता है। भीम प्रथम के बाद जो अगला शासक था वो जयसिंह सिद्धराज था। जयसिंह सिद्धराज के बारे में बात करें तो इसका शासनकाल था एक हजार चौरानबे से 1094 से 1143 ई ईस्वी।
इसने सिद्धराज की उपाधि धारण की थी। ये प्रकार में वीर भूरन के साथ ये विद्वानों को भी आश्रय देता था, यानी सिद्धराज की बात करें तो ये विद्वानों का आश्रयदाता था, विद्वानों का आश्रयदाता था ये, इसने विद्वानों को आश्रय दिया था। और इसके दरबार में ही हेमचंद्र रहते थे। जो हेमचंद्र थे जैन विद्वान, वो जयसिंह सिद्धराज के दरबार में रहते थे। इसने हमने पहले पढ़ा, जब इसके इम्पोर्टेंट टॉपिक देखे तो इसने आबू पर्वत पर जो है सातों पूर्वजों की जो मूर्तियां थी उसको स्थापित करवाया। तो आबू पर्वत महत्वपूर्ण है, आबू पर्वत। इसके अलावा इन्होंने एक रुद्र महाकाल का मंदिर बनवाया था, रुद्र महाकाल का मंदिर, रुद्र महाकाल मंदिर का निर्माण करवाया था जयसिंह सिद्धराज ने। ये स्वयं तो शैव विद्वान था, लेकिन फिर भी इसने जो है जैन विद्वान जो हेमचंद्र थे इनको संरक्षण दिया था। सिद्धराज के बाद जो अगले शासक थे वो कुमारपाल थे। इनके शासन की काल की बात करें तो इनका शासन काल जो था वो 1143 से 1172 ईस्वी तक था। ये एक महत्वाकांक्षी शासक था। अब देखिए, एक मानता है कि जो सोमनाथ मंदिर है उसका पुनर्निर्माण कुमारपाल ने करवाया था, और लेकिन कहा जाता है कि जो सोमनाथ मंदिर है उसको पत्थरों से निर्मित करवाया था भीम प्रथम ने नष्ट होने के बाद। प्रसिद्ध जो जैन आचार्य थे इन्होंने इसे जैन धर्म में दीक्षित किया था। तो ये जैन आचार्य हेमचंद्र द्वारा इसने दीक्षा ली थी, हेमचंद द्वारा दीक्षा, और ये दीक्षा ली इसने जैन धर्म की। इसने दीक्षा लेने के बाद जो उपाधि धारण की, उपाधि धारण की इसने परम आर्हत की, परम अर्हत की इसने उपाधि धारण की। जो इसने दीक्षा ली जैन आचार्य से तो परम अर्हत की उपाधि धारण की। और फिर इसने अहिंसा के नियमों को पालन किया, क्योंकि अहिंसा जैन धर्म में परम अनिवार्य है, जैन धर्म का परम तत्व है। जो तीर्थ, जो पांच रत्न हैं जैन धर्म के, उसमें ये प्रमुख है अहिंसा। पांच व्रत जो है उसमें जैन परंपरा के अनुसार कुमारपाल ने जो अपने संपूर्ण साम्राज्य में पशु हत्या, मद्यपान एवं धूत कीड़ा पर प्रतिबंध लगा दिया था, क्योंकि जब ये जैन धर्म में दीक्षित हो गया तो इसने जो अपने राज्य में अनधिक कार्य थे उनको प्रतिबंधित कर दिया। इसने जो है अंतिम रूप से सोमनाथ मंदिर का पुनर्निर्माण करवाया। तो सोमनाथ मंदिर का अंतिम रूप से इसने पुनर्निर्माण करवाया, अंतिम रूप से पुनर्निर्माण करवाया। इसके बाद इसने जैन आचार्य जो थे हेमचंद्र के साथ वहां पर शिव की पूजा की कुमारपाल ने। कुमारपाल चरित नामक जो काव्य है उसमें जयसिंह सूरभ, जयसिंह सूरी नामक एक कवि है, उसने इसका यशोगान किया है। कुमारपाल के बाद जो अगला शासक था वो अजयपाल होता है। अजयपाल 1172 से 1176 तक शासक रहता है। अब इससे ये अनुमान लगाया जाता है कि इस समय अजयपाल जो था ये कुमारपाल का ही उत्तराधिकारी था और इसके साल शासनकाल में गृह युद्ध प्रारंभ हो जाता है, क्योंकि कुछ अनुयायी जो दे, देखें कुमारपाल जो है जैन धर्म का अनुयायी हो जाता है, इससे पहले जो थे वो शैव धर्म के अनुयायी थे। तो इसके शासनकाल में गृह युद्ध होता है, गृह युद्ध होता है जैन एवं शैव अनुयायियों के बीच, शैव अनुयायियों के मध्य के मध्य। तो जैन और शैव अनुयायियों के मध्य में यहाँ गृह युद्ध छिड़ता है अजयपाल के शासनकाल में।
और इसी के कारण इसके शासनकाल में अनेक जैन भिक्षुओं की हत्या कर दी जाती है और जैन मंदिरों को नष्ट कर दिया जाता है। तो अजयपाल से संबंधित एक ही महत्वपूर्ण फैक्ट है कि ये इन्हीं के काल में जैन और शैव अनुयायियों के मध्य युद्ध होता है, जैन भिक्षुओं की हत्या की जाती है और जैन मंदिरों को नष्ट किया जाता है। इसके बाद मूलराज द्वितीय, जिसका शासनकाल रहता है दो साल, यानी इलेवन सेवेंटी सिक्स से इलेवन सेवेंटी एट तक। मूलराज द्वितीय की बात करें तो इसके बाद में फिर भीम द्वितीय का शासन आ जाता है और इसके बाद भीम द्वितीय भीम द्वितीय जो कि 1178 से 1195 तक शासक रहता है। मूलराज द्वितीय से संबंधित एक महत्वपूर्ण फैक्ट ये है कि इसने मोहम्मद गोरी को हराया था। तो इसने आबू पर्वत के निकट, आबू पर्वत के निकट निकट मोहम्मद गौरी को हराया, मोहम्मद गौरी को हराया था इसने, मोहम्मद गौरी को हराया। चालुक्य वंश का जो अंतिम शासक की बात करें तो वो भीम द्वितीय था। भीम द्वितीय है यानी भीमराज द्वितीय, ये चालुक्य वंश का अंतिम शासक था और इसने चालुक्यों की शक्ति और प्रतिष्ठा को पुनः स्थापित किया और इसने 1178 ईस्वी में 1178 ईस्वी में गौरी के आक्रमण को विफल किया। तो इसने 1178 में गौरी के गुजरात आक्रमण को विफल किया, गुजरात आक्रमण को आक्रमण को इसने विफल किया। और फिर उसके बाद में फिर जब गौरी अपने जो गुलाम थे कुतुबुद्दीन ऐबक को छोड़ के जाता है तो ग्यारह सौ पंचानवे में ऐबक ने गुजरात पर आक्रमण कर दिया। तो ऐबक ने ऐबक ने गुजरात पर आक्रमण करके उस पर अधिकार कर लिया। ऐबक ने गुजरात पर अधिकार कर लेता है, वहाँ पे आक्रमण करता है और भीमराज द्वितीय को पराजित करके वहाँ पे उन पर अधिकार कर लेता है। तो प्रमुख शासकों में भीम प्रथम जो सबसे शक्तिशाली होता है, इसी के शासनकाल में महमूद गजनवी का आक्रमण होता है और वो सोमनाथ मंदिर पर आक्रमण करके उसको लूटता है और उस मंदिर को तहस नहस कर देता है। उसके बाद सोमनाथ मंदिर का जो पुनर्निर्माण कराता है भीम प्रथम पत्थरों के द्वारा। अगला शासक फिर होता है जयसिंह, जो सिद्धराज की उपाधि धारण करता है और भीम प्रथम के ही सेना नायक होते हैं विमल शाह, जो दिलवाड़ा के जैन मंदिर का निर्माण कराते हैं। और जयसिंह सिद्धराज की बात करें तो ये विद्वानों का आश्रयदाता रहता है और इसने हेमचंद्र जो कि जैन विद्वान थे उनको अपने दरबार में आश्रय देता है। आबू पर्वत पर ये अपने सातों पूर्वजों की याद में जो है सात जो घोड़े पर सवार रथारोही मतलब मंदिरों का निर्माण करता है। रुद्र महाकाल मंदिर का निर्माण कराता है सिद्धपुर में। कुमारपाल की बात करें तो ये जैन आचार्य हेमचंद्र द्वारा ये दीक्षा लेता है और दीक्षा लेने के बाद परम अरहत की उपाधि धारण करके शासन करता है और इसने सोमनाथ मंदिर पर जो है उसका पुनर्निर्माण अंतिम रूप से पुनर्निर्माण कराता है। फिर अजयपाल शासक बनता है, ये भी कुमार पाल का जो उत्तराधिकारी होता है। इसके शासनकाल की प्रमुख बात यह है कि क्योंकि कुमारपाल ने जैन धर्म की दीक्षा ली थी तो जैन अनुयायियों या जैन भिक्षुओं को काफी सुविधाएँ दी गई होंगी कि वो जैन धर्म का प्रचार करें। अजयपाल के राज्य में गृह युद्ध छिड़ जाता है जैन और शैव अनुयायियों के बीच। कई जैन भिक्षुओं के, बहुत से जैन भिक्षुओं की हत्या कर दी जाती है, जैन मंदिरों को नष्ट कर दिया जाता है। जैन अजयपाल के बाद फिर मूलराज द्वितीय शासन करता है। मूलराज द्वितीय से संबंधित एक फैक्ट है कि ये आबू पर्वत के निकट मोहम्मद गोरी को हराता है। इसके बाद भीमराज द्वितीय जो इस वंश का अंतिम शासक होता है, इसके राज में गौरी का आक्रमण होता है जिसे वो विफल कर देता है और अंततः ग्यारह सौ पंचानबे में गौरी के जो गुलाम थे कुतुबुद्दीन ऐबक, उसने गुजरात पर आक्रमण किया और उसको अपने अधिकार में कर लिया। तो ये था गुजरात के चालुक्य सोलंकी वंश से संबंधित। अब आखिरी है कि जो कल्याणी के चालुक्य थे, कल्याणी के चालुक्यों की बात करें तो इनमें जो प्रथम था जो इसका जन्मदाता कहें या इसकी स्वतंत्रता का जन्मदाता कहें तो ये तैलप था। तैलप प्रथम जो इस वंश का जन्मदाता था। सोमेश्वर प्रथम इसके बाद शासक बनता है। सोमेश्वर प्रथम, ये सोमेश्वर प्रथम है, ये मूल शासक होता है जो एक सौ, सॉरी, एक हजार वन जीरो फोर थ्री में बनता है। इसने अपनी राजधानी जो है मान्यखेत से, जो मान्यखेत इसकी राजधानी थी उसको ये कल्याणी स्थापित करता है, यानी ये कल्याणी ले जाता है। तो यहीं से ये कल्याणी के चालुक्य माने जाते हैं। सोमेश्वर प्रथम की बात करें तो ये कुप्पम और कुंडल संगमम के युद्ध में चोलों से हारता है। तो ये इसकी बात करें तो ये कोप्पम के युद्ध में चोलों से पराजित होता है, चोलों से पराजित होता है और बुरी तरह से ये पराजित होता है। और इतनी मतलब इसकी मानसिकता उस युद्ध के बाद इतनी गिर जाती है, इतना मतलब उसके बाद पराजय के ऊपर पराजय मिलती है और उससे विक्षिप्त होकर ये तुंगभद्रा नदी में डूब जाता है। तो ये तुंगभद्रा में डूबकर आत्महत्या कर लेता है। तो सोमेश्वर प्रथम तुंगभद्रा में, में डूबकर आत्महत्या कर लेता है। तो सोम है, सोमेश्वर प्रथम के बाद फिर जो प्रमुख शासक होता है इसका पुत्र सोमेश्वर द्वितीय, सोमेश्वर द्वितीय शासक बनता है। सोमेश्वर द्वितीय की बात करें तो ये एक हजार अड़सठ से एक हजार वन जीरो सिक्स एट से वन जीरो सेवन सिक्स तक शासन करता है। इसके बाद विक्रमादित्य षष्ठ जो है शासन पर बैठता है। विक्रमादित्य षष्ठ, सॉरी ये सोमेश्वर द्वितीय नहीं, ये सोमेश्वर तृतीय था, ये सोमेश्वर द्वितीय था, ये सोमेश्वर प्रथम था। तो उसके बाद विक्रमादित्य षष्ठ शासक शासन पर बैठता है। विक्रमादित्य षष्ठ ये विक्रमांक देव जो चरित के रचयिता थे बिल्हण, ये देखिए ये जो इस बिल्हण थे विक्रमांक देव चरितम के रचयिता, इसकी और मिताक्षरा के लेखक थे विज्ञानेश्वर। तो ये जिससे कि बिल्हण और विज्ञाना विज्ञानेश्वर ये थे, ये विक्रमादित्य षष्ठ के दरबार में रहते थे। मिताक्षरा ये हिंदू विधि ग्रंथ है, यानी हिंदू यानी कानून ग्रंथ है। ये याज्ञवल्क्य स्मृति पर व्याख्या करता है और इसकी रचना जो है महान विधिवेत्ता विज्ञानेश्वर ने की थी। विक्रमादित्य षष्ठ की मृत्यु के बाद चालुक्य वंश की जो है डिक्लाइन की तरफ बढ़ता है और इसकी अवनति प्रारंभ हो जाती है। जो इस वंश का अंतिम शासक होता है वो तैलप तृतीय होता है, यानी तैल तृतीय का पुत्र, इसका पुत्र सोमेश्वर चतुर्थ इस अंतिम शासक होता है। तो अंतिम शासक, अंतिम शासक की बात करें तो वो सोमेश्वर चतुर्थ होता है। सोमेश्वर चतुर्थ जो है, चतुर्थ इस वंश का अंतिम शासक होता है। इस क्योंकि इसकी डिक्लाइन जो है वो विक्रमादित्य षष्ठ के समय से ही शुरू हो जाता है और सोमेश्वर चतुर्थ इस वंश का अंतिम शासक होता है। तो नमस्कार, धन्यवाद बहुत बहुत। अगली वीडियो मिलेंगे कल, तब तक के लिए नमस्कार।